उत्तर प्रदेश की दस विदाजबा सीटों पर उप्टाओं होने हैं और इन उप्चुनाओं में जो सीट सबसे यदा चर्चा में हैं वो है कानपूर की सीसा मोसीट इसका कारण यह है कि यहां पर जो समाजवादी पार्टी के विधायक थे रिफान सोलंकी उनको कोर्ट से स गया उसके बाद उनकी विधायकी चली गई लेकिन उससे जादा इस बात किसी सीट पर मारा मारी मची हुई है कि आके भी सीट पर किसको टिकट मिलेगा अगर हम बात करें गडवद्नन की तो कम से कम एक बात तो बिलकुल साफ हो गई है कि इस सीट पे जो भी प्रत्याशी उतरेंगा वो समाजवादी पार्टी का उतरेंगा अर उसका सबसे बड़ा कारण यह है कि तकरीबन पिछले बाइस सालों से यह सीट समाजवादी पार्टी के पास रही है और एक तरह से कॉंग्रेस ने भी इस बात को साफ कर दिया है कि सीसमो सीट सपा के खाते में ही का नसीम सोलंकी जो किर्फान सोलंकी की पत्नी है और यह प्रस्ताव पास किया गया कि नसीम सोलंकी को ही टिकट दिया जाए उसके बाद एक बैठक होती है लखनव में जहाँ पे उनके समाजवाजी पार्टी के राष्ट्र अध्यक्ष अखले श्यादा बैठक पे शिरकत करत लगना है कि इस सीट पर नसीम सोलंकी चुनाओं लड़ेंगी इसके लिए नसीम सोलंकी को बकाइदा बता दिया गया है और तैयारी करने को बोल दिया गया है तो नगर संगिठत का क्या कहना है चलिए आपको वो सुनाते हैं हाँ बिलकुल राष्टी अध्द्र जी ने सिर तो अगर इस बात को सही माना जाए तो कम से कम एक बात तो साफ हो रही है कि अब इस सीट पर किसी और प्रत्याशी की दावेदारी काफी मुश्किल समझ में आ रही है क्योंकि जिस तरह से संगठर ने बताया है कि पूरी तरह से सिर्फ और सिर्फ नसीम सोलंकी का नाम ही कर प्रत्याश्टा के लिए क्या उनके नाम भी कड़ गए हैं लेकिन ये सारी बाते तभी पूरी तरह से साफ हो पाएंगी जब इस सीट पर और बाकी सीटों पर चुनाओं घोशित हो जाएंगे और उसके बाद समाजवादी पार्टी की तरफ से अधिकारिक तौर पर प्रत्य ही पड़ रही है उससे तो कम से कम यहीं लग रहा है कि नसीम सोलंची का टिकट लगवा के सीट पर फाइनल हो गया है अन्ब्राग अगरवाल टीवी नहीं कानपॉर्ट